क्या आपने कभी महसूस किया है जब एक चलती हुई बस अचानक रुकती है तो हम आगे की तरफ क्यों झुक जाते हैं? जब कोई बस चलना शुरू होती है तो हम पीछे की ओर क्यों झुक जाते हैं? जब कोई मोटर कार तीव्र गति के साथ किसी तीक्ष्ण मोड़ पर मुड़ती है तो हम एक ओर क्यों झुकने लगते हैं? इन सभी अनुभवों का कारण न्यूटन का प्रथम नियम है। आइए एक एक करके समझते हैं। आप एक चलती हुई बस में खड़े हैं और बस अचानक रुक जाए। क्या आप बता सकते हैं कि क्या होगा? आप आगे की तरफ झुक जाएँगे, क्योंकि जब बस चलती है तो आपका पूरा शरीर गतिज अवस्था में होता है। अचानक रुकने के कारण आपके शरीर के निचले हिस्से को, जो कि बस के संपर्क में है, विराम अवस्था में ला देता है। हालाँकि न्यूटन के प्रथम नियम के कारण आपके शरीर का ऊपरी भाग गति की स्थिति में रहता है, इसलिए जब बस अचानक रुकती है तो आप आगे गिर जाते हैं। अब मान लीजिए आप एक रुकी हुई बस में खड़े हैं और बस अचानक चलना शुरू कर देती है। क्या आप बता सकते हैं कि क्या होगा? यहाँ आप पीछे की ओर झुक जाएँगे, क्योंकि जब बस विराम अवस्था में होती है तो आपका शरीर भी आराम की स्थिति में होता है। जब बस अचानक चलना शुरू होती है तो शरीर का निचला हिस्सा जो वाहन के संपर्क में होता है वो भी चलने लगता है, जबकि न्यूटन के प्रथम नियम के कारण शरीर का ऊपरी हिस्सा विराम अवस्था में ही रहता है। इसलिए जब बस अचानक चलने लगती है तो आप पीछे की ओर झुक जाते हैं। उसी तरह तीव्र गति से चलती हुई बस तीक्ष्ण मोड़ पर दाएँ मुड़ती है तो आप बाईं ओर झुक जाते हैं, क्योंकि बस की गति की दिशा बदलने के लिए बस के इंजन द्वारा एक असंतुलित बल लगाया जाता है, लेकिन न्यूटन के प्रथम नियम के कारण आप सीधी रेखा में चलते हैं, इसलिए आप बाईं ओर झुक जाते हैं। आइए एक प्रयोग करके देखते हैं। टेबल पर एक कपड़ा रखें, फिर उस पर कुछ वस्तुएँ रख दें। अब एक झटके से टेबल से कपड़ा हटा लें। आपने क्या देखा है?
कपड़े के ऊपर की वस्तुओं को परेशान किए बिना कपड़ा खींचा जाता है। कपड़े के ऊपर की वस्तुएँ शुरू में विराम अवस्था में हैं, उन पर सीधे तौर पर कोई बाहरी बल काम नहीं कर रहा है, इसलिए न्यूटन के प्रथम नियम के अनुसार वे कपड़े खींचे जाने के बाद भी विराम अवस्था में ही रहेंगी। चलिए एक और प्रयोग करते हैं। एक खाली ग्लास, एक मजबूत कार्ड और कुछ सिक्के लेते हैं। कार्ड को ग्लास पर रखें और इसके ऊपर एक सिक्का रख दें। अब कार्ड को उंगली से एक क्षैतिज झटका दें तो क्या होगा? आप देखेंगे कि कार्ड दूर चला जाएगा लेकिन सिक्का सीधे ग्लास में गिर जाएगा। ऐसा इसलिए है क्योंकि न्यूटन के पहले नियम के अनुसार जो सिक्का शुरू में विराम अवस्था में था वह कार्ड पर झटका रूपी बाहरी बल देने के बाद भी विराम अवस्था में ही रहेगा, तो वह सीधे ग्लास में गिरेगा। अब आप समझ गए होंगे कि न्यूटन का प्रथम नियम इन घटनाओं की व्याख्या कैसे करता है।